Hello sun moon and rising Virgos, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की current feelings के हवाले से रीडिंग है और एक जनरल कलेक्टिव TIMELESS मैसेज है। TIMELESS मीन्स जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे आपसे रेजोनेट कर सकता है और जितना आपसे रेजोनेट करे उतना ही लें। ओके, और मेरे हेवंस Dream Tarot चैनल को फॉलो करें फॉर लाइव सेशंस। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सो लेट्स सी। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो लियोस के partner, sorry not Leo, it's a Virgo reading. तो विर्गोस के पर्सन की current feelings क्या हैं फॉर विर्गोस? विर्गोस के पार्टनर की current feelings क्या हैं for Virgos? What are Virgo persons current feelings for Virgos? Okay, underneath आपके पास है king of pentacles. Okay, king of pentacle, hermit. So Virgo, ये आपकी एनर्जी मुझे लग रही है, ये आपको ही रिप्रेजेंट करता है। तो लेकिन आपके जो पर्सन हैं वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं लाइफ में, ओके, और वो बहुत ज़्यादा मेडिटेशन का भी हो सकता है इस्तेमाल कर रहे हो, और या फिर वो बहुत ज़्यादा सोच समझ के कोई स्टेप लेना चाह रहे हैं। बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी उनके स्टेप्स में लग रही है, बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी उनके एक्शंस में लग रही है और वो अब स्टेबिलिटी चाहते हैं। या तो वो आपको स्टेबिलिटी देना चाहते हैं या कमिटमेंट देना चाहते हैं, या फिर वो आपसे स्टेबिलिटी और कमिटमेंट चाहते हैं। ओके, सो कुछ ना कुछ सोच समझ के अपनी स्टेबिलिटी, अपनी स्टेबिलिटी पे कोई ना कोई काम कर रहे हैं। हो सकता है वो आपसे छुपा भी रहे हों इसको। Queen of pentacle, so yes, जैसे जैसे मैंने कहा कि वो अपनी स्टेबिलिटी पे काम करें, तो अपनी स्टेबिलिटी पे वर्क करें। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, बट वो एक्शन ले रहे हैं, चाह रहे हैं अपनी तरफ से कोई ना कोई एक्शन ज़रूर लेना चाह रहे हैं, लेकिन वो एक्शन डिले हो रहे हैं, हो नहीं पा रहे। लाइक uh, uh, ये उनके लिए चैलेंज है कि वो कोई एक्शन ले नहीं पा रहे हैं अपनी स्टेबिलिटी के लिए। सो yes, हो सकता है उनको फाइनेंशियल कोई थोड़ी सी क्राइसिस से गुजरना पड़ रहा है, फाइनेंशियल थोड़ा सा प्रॉब्लम है, या फिर वो आप आपके के साथ जो है वो थोड़े क्लोज्ड ऑफ ऑफ हैं। एम्परर, सो यस, वो एक अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथ में लेना चाहते हैं और वो अपनी लाइफ को अपने तरीके से हैंडल करना चाह रहे हैं इस टाइम पर। हो सकता है वो आपसे भी इतनी उम्मीद नहीं कर रहे, तभी तो वो अपने आप को इतना क्लोज ऑफ फील कर रहे हैं। वो आपसे भी इतनी उम्मीद नहीं कर रहे, मुझे लगता है कि वो खुद से ही बहुत कुछ करना चाह रहे हैं अपनी स्टेबिलिटी के लिए, लेकिन वो कन्फ्यूजन का शिकार हैं।
हो सकता है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की कंफ्यूजन हो कि उनको पैसों के हवाले से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, या फिर मदर इश्यूज़ भी हो सकते हैं कि वो अपनी मदर के साथ उनके कोई इश्यूज़ हो सकते हैं। सो yes वो अपने आप को एक आ, अपनी फाइनेंस में से मुझे ऐसा लगता है वो बहुत ज़्यादा फाइनेंसेस पे फोकस हैं, अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट या फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट करना चाहते हैं ताकि वो कोई ना कोई एक्शन अपने लिए ले सकें। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मनी मुझे नज़र आ रहा है, मनी उनके माइंड में है। सो let's see के यस जॉय, वो अपने आप को खुश रखने की कोशिश कर रहे हैं। ट्रू इंटेंशंस क्या हैं आपके लिए, यही ट्रू इंटेंशंस हो सकती हैं, मतलब आपके लिए ये हो सकता है कि वो आपके साथ आ, कुछ टाइम अच्छा स्पेंड कर लेते करने की कोशिश करें, या या फिर वो जस्ट ख़ुद से अपने आप को खुश रखने की कोशिश करें। मुझे लगता है कि वो अपने आप में ज़्यादा फोकस्ड हैं इस वक्त, वो आपके हवाले से इतना नहीं सोच रहे। मिरेकल, तो वो किसी मिरेकल का वेट करें, कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिरेकल हो और उनकी लाइफ में स्टेबिलिटी आए, या फिर आपकी तरफ से कमिटमेंट मिले, या वो आपको कमिटमेंट देने के काबिल हों, वो इस तरह का कोई सोच रहे हैं। फिकेट, तो यहाँ पर आपके लिए यही है, मतलब आपके साथ अनस्टेबिलिटी चल रही है, वो अंदर से बहुत नाखुश हैं, लाइक उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी की बहार ख़त्म हो चुकी है, उनको ऐसा फील होता है, और वो अपनी ज़िंदगी की खुशी को तलाश कर रहे हैं, और वो अपने आप को ऊपर से जॉयफुल दिखाते हैं बट अंदर से वो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं। यस, ऊपर से अपने आप को बहुत ज़्यादा मनी ओरिएंटेड, लाइक अपने काम में फोकस्ड और बहुत ज़्यादा अपनी स्टेबिलिटी पे वर्क करने वाला दिखा रहे हैं, लेकिन वो अंदर से बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं, जो कि वो किसी से कह भी नहीं रहे हैं। सो, यहाँ पर हो सकता है वो आपसे क्लोज्ड ऑफ हैं, आपसे अपने दिल की बात नहीं कह रहे हैं, तो यूनिवर्स उन्हें गाइड कर रहा है getting to know each other as you reveal your innermost self to each other your bond deepen. तो अब उन यूनिवर्स उनको कह रही है कि अगर वो आप अगर वो आपसे शेयर करते हैं अपनी बातें तो आप दोनों का बॉन्ड ज़्यादा डीप हो सकता है। Retreat, it's time to disconnect from the world. तो वो अपने आप को वर्ल्ड से डिस्कनेक्ट कर रहे हैं और यस वो अपने आप को वर्ल्ड से डिस्कनेक्ट करके जस्ट अपनी आ, काम पर फोकस करते हैं, अपने मनी पर फोकस कर रहे हैं, और कहीं ना कहीं वो आपके बारे में भी सोचते हैं कि आपके साथ ही उनका जो रिलेशनशिप है उसके हवाले से वो सोचते हैं। सो let's see कि उनके हार्ट मैसेजेस इस वक्त क्या हैं। ओके, I want to feel that way again, तो वो आपको कहना चाहते हैं कि वो उस तरह से दोबारा फील करना चाहते हैं। You don't know how it was hard to let you go, I don't react when people mention you. तो आपको भी, आपको जाने देना अपनी लाइफ से उनके लिए बहुत डिफ़िकल्ट था। और जब आ-, आजकल जो लोग अगर उनको, आ, आपके बारे में कोई बात करते हैं, आपसे, आपके हवाले से कोई बात करते हैं, वो कोई रिएक्ट नहीं करते। You came closer to than anyone, I love you, ये सब वो आपसे कहना चाहते हैं। I know exactly what I was doing, तो उनको सब कुछ पता था, मतलब जो भी है वो जानते बूझते ही हुआ। Um, सो लेट्स सी कि उनका नेक्स्ट एक्शन टूवर्ड्स यू क्या हो सकता है। वो, um, बहुत ज़्यादा एनजाइटी में है और हो सकता है आगे भी रहें। कुछ वरी है उनके, अ, दिलो दिमाग में, जो, जो कुछ परेशानी है जो वो रिज़ॉल्व करना चाहते हैं, या तो वो आपसे अपॉलोजी चाहते हैं या आपको अपॉलोजी देना चाहते हैं अगर नीडेड है। यस, वो आपसे बात करना चाहते हैं, कुछ क्लियर करना चाहते हैं, कोई क्लियर कट कन्वर्सेशन वो आपसे चाहते हैं। तो डेफिनेटली वो कुछ छुपा भी रहे हैं आपसे। आप उनको मिस्टीरियस पाएंगे, लाइक वो आपसे सारी बातें खुल के नहीं कर रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ वो बातें कर रहे हैं, को-, हो सकता है वो आपको क्लैरिटी दें, किसी चीज़ की क्लैरिटी दें जो अभी वो आपसे छुपा रहे हैं। हो सकता है वो कोई ना कोई ना किसी की ना किसी बात की क्लैरिटी वो आपको ज़रूर देंगे कि उन्होंने क्या डिसीजन लिया है। अपने डिसीजन के हवाले से वो आपको आगाह करेंगे। और हो सकता है वो रिकंसा-, रिकन्सिलिएशन के हवाले से ही हो, जॉय, लाइक हैप्पीनेस के हवाले से ही हो, लेकिन जो भी उनका डिसीजन होगा वो डिसीजन आपके लिए और उनके लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा, अ, जॉयफुल होगा, हैप्पीएस्ट होगा। Uh, so that was your reading. If it resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.